हमारा जो आज का टॉपिक है देट इस अबाउट दी एक टॉमिक साइजेज एक टॉमिक साइजेज का क्या मतलब है यह एक टॉमिक साइजीज हम क्यों स्टड़ी करने जा रहे हैं उसकी रीजन ये है कि एक टॉमिक साइजेज आर वेरी इंपोर्टेंट वाइब they are very important because many different things are dependent on the sizes of the atoms and molecules. Atom का साइज इसो जासे important है कि बहुत सारी जो physical and chemical properties है. इस वज़ा से यहां पर इस चैप्टर में हम एक छोटे से टॉपिक में जनरल इंसाइट लेंगे अब आटॉमिक साइज के अटॉमिक साइज होते क्या है अब नॉर्मली किसी भी चीज़ के साइज को हम लेंथ में लेते हैं लेकिन हम एटम के साइज को हम जो नॉर्मली लेते हैं उसको हम एधर रेडियस लेते हैं रेडियस आपको पता है रेडियस इज़ ऑलवेज associated with circle कोई भी अगर circle है तो यह इसके center से उसके बाहर वले point तक के फासले को radius कहा जाता है तो हम जब भी आप इसको study करेंगे atom के size को तो you will study like atomic radius you will study like ionic radius and covalent radius तो हमेशा जो है radius या radii this is the plural of the radius तो हम इसको radius इस वज़ा से लेते हैं कि it is supposed that the atom is circular और spherical in nature atom जोंके spherical consider किया जाता है तो spherical चीज़ों का radius होता है इसलिए हम इनके जो उनसे हैं sizes को in terms of radius जो है वो coat करते है कि यह atom है तो atomic radius ion है तो ionic radius covalent compound है तो covalent radius इस तरीके से हम इनकी जुनसी है measurement radius की terms में करते हैं अब यह होता क्या है basically atom का radius atom का radius होता है कि अगर मैं कहता हूँ जी यह एक atom है मेरे पास जिसके तीन शेल है तो atomic radius जो है that basically is atomic radius क्या होता है it is the average distance between दो चीज़ों के दर्मयान average distance किसके दर्मयान nucleus and outermost shell जो सबसे बाहर वाला shell है जो के यह वाला है इस case में यहां से लेके nucleus तक का जो average distance है यह जो average distance है this is called the R या atomic radius तो atomic radius की definition आपके पास आई this is the average distance between the nucleus of the atom to the outermost shell of the atom is atomic radius अब यह हम average distance क्यों use करते हैं या इसके बारे में हम इसको इसके देखें कि atom की जो उनसी radius है यह average distance क्यों कहलाता है यह perfect या fix amount क्यों नहीं होती इसकी वज़ा यह है या उसकी जोंसी है different reasons है जिनको अब हम study करेंगे कि why the radius of an atom cannot be described precisely why atomic radius cannot be described precisely इसकी reasons हम अभी देखेंगे normally अगर मेरे पास एक circle है तो मैं इसका radius कहता हूँ जी 2 cm तो यह 2 cm fix है यह average नहीं है तो हम atom के case में average distance लेते हैं definition में भी हमने average distance की बात की तो यह इसकी वज़ा क्या है इसकी पहली वज़ा यह है कि there is no sharp boundary अगर आप लोग there is no sharp boundary of an atom अगर आप लोग chapter number 5 के आखरी कुछ topics जिनमें हमने orbital के concept को study किया था उनको revise करें या उनको recall करें तो आपको याद होगा कि हमने एक चीज़ पढ़ी थी probability of finding an atom और जहां पर यह 95% होती थी उसको हम orbital कहते थे तो probability का मतलब है कि we are not sure about the exact position of an electron in the atom तो हम probability find करते थे कि इस area में इसके electron के पाए जाने की probability क्या है which means कि electron के मौजूद किसी atom के अंदर किसी भी atom की sharp boundary जो है वो मौजूद नहीं है for example अगर यह मैं बनाता हूँ एक atom तो यह जो shell है यहां पर probability तो है बट यह यहां तक इसका distance में यहां तक नहीं लूँगा इसके probability ज्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है इस पूरी range में atom कहीं भी पाया जा सकता है electron और जहां पे electron पाया जाएगा वही उसका balance shell की ending होगी इस वज़ा से हम exact quantity of या exact distance find out नहीं कर सकते क्योंकि atom की एक sharp boundary नहीं होती atom की एक range एक distance की range आ गई कि इसके अंदर अंदर कहीं पे भी आपका electron पाया जाएगा और जहां पर वो electron पाया जाएगा वही उसका distance जो है वो मेजर किया जाएगा वही उसका outermost shell होगा इस वज़ा से पहली reason जो है वो यह है कि उसकी sharp boundary ना होने की वज़ा से जो है आपके पास उसका जो है वो atomic size वो precisely हमारे पास नहीं आ सकता वो कहता है जी the probability of finding an electron never become zero कहरे जी जो probability की हमने बात की है that never become zero ऐसा नहीं है कि वो zero हो जाए किसी जगा पर for example मैं कहता हूं जी कि यह मैंने एक electron का जो structure बनाया है item का तो मैं कहता हूं जी इस area में probability बिल्कुल नहीं है chances है कि इस area में भी electron आपको मिल जाए तो फिर आपका distance यह बन जाएगा और अगर इधर मिर रहा है तो distance यह बन जाएगा तो यह पहली reason थी कि there is no sharp boundary of an atom जिसकी वजाते हम atom का distance यह radius precisely में यह नहीं कर सकते second reason जो है इसकी वो यह है कि जो आपके पास electronic distribution है electronic distribution of an atom यह जो है affect होती है that is affected by the neighboring atoms वो atom जो उसके नजदीक हैं उसको neighbor कर रहे हैं उनके उपर भी electronic configuration यह electronic distribution जिसको कहना चाहिए वो depend करती है अगर आपके एक atom के करीब एक बड़ा ज्यादा shell वाला electron पड़ा हुआ एक atom पड़ा हुआ है तो इसके electron जहरी सी बात है इसके electron को intervene करेंगे intervene करेंगे या फिर repel करेंगे जिसकी वज़ा से इसका size जो है normal conditions में अगर यह इस line तक होता था तो इस shell की मजूदगी की वज़ा से हो सकता है वो थोड़ा सा suppress हो जाए अंदर की तरफ repel होने की वज़ा से और फिर इस case में जो हमारे पास radius होगा वो यह होगा तो पता यह चला कि जो neighboring atoms होते हैं किसी भी atom की जो surrounding में atoms मुझूद होते हैं वो उसकी electronic distribution को effect करते हैं और जिसके नतीजे में आपके पास जो electron की shape जो आपके पास atom का size है atom का radius है वो change हो सकता है उसके distance में जो है वो फरक आ सकता है तो यह दो reasons थी जिनकी वज़ा से आपके पास atom का जो radius है वो average लेते हैं हम उसको precisely describe नहीं कर सकते हैं अब यहां पर different techniques की भी थोड़ी सी बात करेगा कि how do we measure the atomic radius तो उसके नतीज उसके पास दो techniques है number one are the x-rays के हम x-rays को fire करवाते हैं और उस technique से हम atomic radius को find out कर लेते हैं और इसी number one और number two है जी आपके पास spectroscopic measurement जो हम अपने पहले chapter में भी study करके आए हैं spectroscopy को उस technique को भी इस्तमाल करते हुए हम इन दो method से क्या find out कर सकते हैं atom का जो radius है atomic radii can be measured with x-rays or through the spectroscopic measurement अब हम चलते हैं अपने topic के next part की तरफ जिसमें हमने देखना है trend in the periodic table trend of atomic sizes in the periodic table periodic table में जो आपके पास atom के sizes हैं वो left to right move करने पे या उपर से नीचे move करने में उनके अंदर जो है क्या changing लाती है और उनकी जो अंती है वो वजा क्या है उसको हम देखते हैं इस तस्वीर की मदद से let me copy paste it उके इस तस्वीर को अगर आप देखें तो इस में क्या है ये one a two a three a four a these are the groups different groups जो उनसे हैं आपको mention किये गए हैं similarly अगर मैं left to right move करूँ इस direction में तो लीथियम ब्रेलियम बरॉन कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सिजन फ्लॉरीन और नियॉन इस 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 आर दा तो राइट अगर मैं trend देखूं तो आपके सामने इसका trend नजर आ रहा है कि left से राइट ये जो आपके पास ये ब्लू सरकल नजर आ रहा है ये इसके size को show कर रहा है ये size आगे आगे जाते जाएं size क्या हो रहा है decrease तो ये आपको याद होना चाहिए कि atomic sizes decrease in periods जब हम periodic table में left to right move करते हैं तो atom का size जो है वो कम होता है अगर इसको आप देखें 152 Picometer में 1112 85 77 और ये इस सरफ क्या हो रहा है कम हो रहा है अब हम इसकी बात कर लेते हैं कि इसकी reason क्या है इसके कम होने की size के वज़ा क्या है आप लोगों को अगर आपके basic concepts बिल्कुल सही हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो number of periods होते हैं उतने ही उसके अंदर number of shelves मौजूद होते हैं अब वो क्या रहा है अगर मैं इस पहले group पहले period की बात करता हूँ लीथियम, ब्रेलियम, बोरान तो जैसे जैसे आप आगे की तरफ जा रहे हैं number of electron जो है in period number of electron जो है वो क्या हो रहा है shell के अंदर increase हो रहा है boron क्या होता है 5, carbon 6, nitrogen 7, oxygen 8, fluorine 9, neon 10 तो एक एक electron का क्या हो रहा है इदाफा हो रहा है लेकिन number of shell जो है आपका period के अंदर number of shell वो change नहीं हो रहा, remain same अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि आपके पास ये एक shell है for example, ये, इसके अंदर अभी एक है आगे गए period में shell वो ही electron 2 फिर आगे गए period में shell वो ही electron 3 फिर आगे गए period में shell वो ही electron 4 अब स्वाल ये पैदा हुआ यहां पे shell same है, number of electrons left to right मूव करने में बढ़ रहे हैं इसका मतलब क्या है, कि इसका जो distance है वो अब कम क्यूं होगा, हमने कहा कि left to right मूव करने पर decrease होता है, atomic radius, उसकी वज़ा ये है कि जैसे जैसे आप इदर जा रहे हैं nucleus के अंदर charge जो है वो क्या हो रहा है, वो बढ़ रहा है, क्यूं? यहां पर अगर एक electron था और पहले में तो दो होते ही हैं this is two तो nucleus के अंदर आपको पता है जितने electron होते हैं उतने ही proton होते हैं तो यहाँ पर nucleus का charge कितना है? 3, क्योंके 3 एलेक्टरोन है, यहाँ पर निक्लिस का चार्ज 4, यहाँ पर निक्लिस का चार्ज 5 और यहाँ पर 6 अब, यहाँ पर 6 प्रोटोन मुझूद हैं इन एलेक्टरोन को खींचने के लिए यहाँ पर 5 मुझूद हैं, यहाँ पर 4 और यहाँ पर 3 नियूक्लियर चार्ज बढ़ने की वज़ा से ये जो अलेक्टरॉन है ये एक दूसरे नियूक्लियर चार्ज बढ़ गया तो ये एक दूसरे की तरफ खींचेंगे इसको अब इस तरीके से देखें अगर मेरे पास एक मैगनेट है और यहाँ पर एक चोटा सा आईरन का पीस है तो डिस्टेंस अगर ये मैं सेम रखता हूँ तो ये मैगनेट इसको जिस फोर्स से खींचेगा अगर मैं इसी मैगनेट को रिप्लेस कर दूँ बरे मैगनेट से तो वो ज्यादा फोर्स से इसको खींचेगा तो ये इसके करीब आ जाएगा सिमिर लली यहाँ पर नियुकलिस जो है मैगनेट का काम कर रहा है नियुकलिस का चार्ज हम बढ़ा रहे हैं और नियुकलिस के चार्ज बढ़ने की वज़ा से ये जो बाहर वाला शेल है ये इस की नजदीक ज्यादा खींच रहा है इसकी निस्बत और लेफ्ट तो राइट जो मूव करने पर आपका जो है अटामिक रेडियस वो कम होता है ये इस डायग्राम में भी आपने देखा कि ये कम हो रहा है इसकी वज़ा क्या है कि शेल तो सेम है नंबर ओफ शेल रिमें सेम लेकिन नंबर ओफ एलेक्टरॉन बढ़ने की वज़ा से निकलिस का चार्ज बढ़ जाता है और वो एलेक्टरॉन को अपनी तरफ ज्यादा फोर्स से खींचना शुरू कर देता है जिसकी वज़ा से अटामिक साइज जो है वो कम होना शुरू हो जाता है तो ये तो ट्रें कन्फिगरेशन करें लिथियम सोडियम पोटैशियम की तो इनके बाहर वाले शेल में एक एलेक्टरॉन होगा इनकी अगर करें तो इनमें दो होंगे लेकिन जैसे जैसे अप उपर से नीचे आ रहे हैं नमबर ओफ शेल जो है वो क्या हो रहा है इनक्रीज हो रहा है यहां पर अगर इसकी उलेक्ट्रानिक कन्फिगरेशन करें तो पहला शेल होगा दूसरा तीसरा जैसे उपर से नीचे आएंगे नमबर ओफ शेल जो है वो बढ़ता जाएगा जैसे जैसे शेल बढ़ेगा तो अबियस सी बात है आपके पास क्या होगा उसका साइस भी बढ़ता जाएगा इसको अगर आप इस तरह से देखें कि मैं उपर से नीचे मूव करूँगा तो पहले में एक शेल फिर मैं ग्रूप में नीचे आया दो शेल फिर मैं ग्रूप में नीचे आया तीन शेल और फिर मैं ग्रूप में आगे बढ़ा तो चार शेल तो आप देखें कि साइज जो है अटामिक रेडियस तो इसकी वज़ा क्या है कि नमबर ओफ इनक्रीज इन दी अटम तो ये दो रीजन हमने स्टडी की इसके अंदर कि लेफ्ट तो राइट पीरिड के अंदर जो है आपके पास अटमिक साइज कम होता है उसकी वज़ा क्या है कि नमबर ओफ इनक्रीज होते हैं और इनक्रीज होने से नुकलियस का चारज भी बढ़ जाता है और वो उसको ज्यादा ताकत से खीचना शुरू कर देता है और लेफ्ट तो राइट आपके पास क्या होता है अटमिक रेडियस डिक्रीज होता है और जब उपर से नीचे मूव करते हैं तो नमबर ओफ शेल जो उनसे हैं इनक्रीज करना शुरू कर देते हैं इन सब के अंदर अगर आप देखें तो नमबर ओफ शेल इनक्रीज करने की वज़ा से आपके पास अटमिक रेडियस जो है वो क्या होता है इनक्रीज हो जाता है तो दिस इस वाट वी कॉल एज दिट्रेंड ओफ अटमिक साइज प्रेजन इन दी प्रियोडिक टेबल तो ये एक वज़ा है आपके पास कियों जो है आपका अटमिक साइज जो है वो ग्रुप में इनक्रीज करता है और पीरियड में डिक्रीज करता है अब एक और चीज जो आपके पास आपके बुक में भी मेंशन है उसको अगर हम देखें अगर मैं प्रियोड केबल को एक्स्टेंड करूं अगर इस तस्वीर को आप लोग देखें तो इस तस्वीर के अंदर जो ये वाला रीजन है लेट में मार्केट इस रीजन जिसको आप ट्रांजिशन मैटल्स का रीजन कहते हैं इनके अंदर साइज तकरीबन तकरीबन सेम है उतनी शापली डिक्रीज इन में नहीं आ रहा इन ट्रांजिशन मैटल्स में इस वाले पोशन में उसकी वज़ा क्या है उसकी वज़ा ये है कि आपके बुक में भी मेंचिन करता है उसकी वज़ा है शील्डिंग इफेक्ट या स्क्रीनिंग इफेक्ट जिसके अंदर इनका अटॉमिक साइज जो है वो ज्यादा शापली जो है वो डिक्रीज नहीं करता उसकी वज़ा क्या होती है कि वैलेंस शेल के अंदर नमबर ओफ अलेक्टरॉन्स जों से हैं वो क्या होते हैं ज्यादा होते हैं ट्रांजिशन मेटल्स के अंदर नमबर ओफ अलेक्टरॉन्स आर इंक्रीज़ मतब बारा होंगे तेरां चोदां इस तरह 18 तक होते है number of electrons के बढ़ जाने की वज़ा से क्या होता है कि करीब करीब number of electrons क्या करते है they repel each other electrons एक दूसरे को repel करते है for example ये एक shell है outer most जिसके अंदर आपके पास electrons जों से हैं वो मुझूद है this is a shell इसके अंदर electrons जों से हैं वो मुझूद है जब एक shell के अंदर बहुत जड़ादा electrons मुझूद होंगे तो वो एक दुसरे को क्या करेंगे repel करेंगे एक दुसरे को जब ये repel करेंगे तो एक दूसरे से दूर जाएंगे और दूर जाने की वज़ा से इनका size लोड़ा सा बड़ा हो जाएगा यही वज़ा है कि जब आप इसके अंदर इसको study करते हैं तो इनके size के अंदर की खास फरक नहीं आता यह तकरीबन तकरीबन same होते हैं जिसकी वज़ा यह shielding effect होता है shielding effect क्या होता है the repulsion between the electrons present in the valence shell जो valence shell के अंदर electrons present होते हैं उनकी आपस में repulsion की वज़ा से जो effect होता है that is shielding and screening effect तो यह भी एक बात आपके देन में होनी चाहिए जो के आपके book में भी mention है तो this was our topic today जिसमें हमने जो चीज़ें study की है atomic radius उसकी reasons हमने देखी कि क्यों इसको specifically हम design या specific जुनसी है quantity में measurement नहीं कर सकते फिर हमने जो चीज़ देखी उसके trend देखे in periodic table group के अंदर atomic radius increase करता है और period के अंदर atomic radius decrease करता है जिसके बारे में हमने detail में उसकी reasons के तुरूस को study किया तो यह आज का हमारा topic था about the atomic sizes